स्वागत है जी आपका Sports Hour पर। मेरा नाम है आकाश और बात करेंगे ऑस्ट्रेलिया के उस सबसे बड़े मास्टर स्ट्रोक की जिसने उन्हें बना दिया 2023 का वर्ल्ड कप चैंपियन। देखिए, ऑस्ट्रेलिया हमेशा से जाना गया है कि टैक्टिकली बहुत ज्यादा स्ट्रांग होते हैं। आप कह सकते हैं कि अपनी गेम प्लानिंग बहुत जबरदस्त तरीके से वो प्रिपेयर करते हैं, या फिर आप कह सकते हैं उन्हें एग्जीक्यूट करते हैं ऑन the field. यूं ही नहीं, ओडीआई क्रिकेट की सबसे सक्सेसफुल टीम है, सबसे डेकोरेटेड टीम है, फिर आप ऑल ओवर क्रिकेट भी कहेंगे सबसे डेकोरेटेड टीम ऑस्ट्रेलिया है। इन एनी गिवन कंडीशन, चाहे वो दुबई में टी ट्वेंटी वर्ल्ड कप जीतना हो, आ, इंडिया में आकर हॉट फेवरेट्स इंडिया जो अनडिफीटेड थी थ्रू आउट द वर्ल्ड कप, उन्हें फाइनल मैच में आप कह सकते हैं कॉल से चकमा दे देना हो, भाई ऑस्ट्रेलिया वाज ऑन पॉइंट। और अब बात करेंगे जो Chief Selector george bailey ने एक स्टेटमेंट दी, या फिर आप कह सकते हैं रवि ashwin ने जो एक खुलासा करा है अपने यूट्यूब चैनल पर कि जब उनकी बातचीत हुई ऑस्ट्रेलिया के Chief Selector george bailey से, और ये बातचीत ड्यूरिंग that final हुई थी, उस फाइनल के दौरान ही हुई थी जब मिड इनिंग्स हुआ था, इंडिया ने दो, 240 रन बोर्ड पर लगाए थे और उनकी बातचीत वहां पर हुई, और जो खुलासा किया george bailey ने, उस बात को सुनकर आपके रोंगटे खड़े हो जाएंगे कि ऑस्ट्रेलिया कितनी बारीकियों से प्लान करता है। और ऐसे ही देखिए जो बड़ा फेमस सी सेइंग है कि भाई रणभूमि से पहले मनभूमि में गेम जीतना पड़ता है, and Australia was on point. ये स्टेटमेंट ध्यान से सुनिएगा और आप, आप देखिएगा इस, इस स्टेटमेंट को ढंग से अगर मैं आपको एक्सप्लेन करने की कोशिश करूं तो आप समझिएगा कि ऑस्ट्रेलिया उस World Cup Final में कितनी बेहतरीन तरीके से प्रिपेयर्ड था। दुनिया बात कर रही थी भाई पैट कमिंस क्यों फोटो ले रहे हैं पिच की, वो कहां, वो उन विजुअल्स का क्या मतलब है, क्या है उसका मतलब, उसका मतलब अब, अब मैं आपको समझाने जा रहा हूं, ध्यान से सुनिएगा, क्योंकि r ashwin जो आप खुद ये कह सकते हैं टैक्टिकली इज अ जीनियस, वो अपने डिसमिसल्स को बहुत ज्यादा प्लान करते हैं और आप कह सकते हैं कि एक ही वो डॉक्टर करते हैं यार, इन अ सेंस कि वो, वो बहुत ज्यादा पढ़ते हैं, बहुत ज्यादा रिसर्च करते हैं खुद ही बैटर्स के अगेंस्ट, लेकिन वो भी मात खा गए जब उन्होंने georg bailey की ये बात सुनी। तो ये, अ, r ashwin ने अपने यूट्यूब पर, अ, ये रिवील करा है वो, वो, अ, वो कॉन्वर्सेशन जो उनकी हुई थी georg bailey के साथ, जो कि Chief Selector हैं ऑस्ट्रेलिया के। इंडिया वर्सेस ऑस्ट्रेलिया फाइनल हुआ है अहमदाबाद में, एंड वो विकेट था ब्लैक सॉइल विकेट। हम सब जानते हैं कि देखिए अलग-अलग तरीके की विकेटें होती हैं, कुछ स्पिनर्स को असिस्ट करती हैं, कुछ बैटर्स को बैटिंग फ्रेंडली विकेटें होती हैं। तो जो आप कह सकते हैं कि यार विकेट पर जो रिसर्च करी, जिस तरीके का एनालिसिस ऑस्ट्रेलिया खेमे ने करा, उस मास्टर स्ट्रोक ने ही ऑस्ट्रेलिया को वर्ल्ड चैंपियन बना दिया। उस मास्टर स्ट्रोक की वजह से ही कैप्टन टॉस जीतने के बाद कैप्टन पैट कमिंस के एक कॉल ने ऑस्ट्रेलिया को चैंपियन बना दिया। दुनिया सन्न रह गई, World Cup Final है और पैट कमिंस ने टॉस जीतने के बाद वहां पर चेस करने का फैसला लिया।
सब डाउट में आ गए, यार क्या ये ये एक फंबल हो गया है, क्या ये बहुत बड़ा एक ब्लंडर हो गया है। लेकिन कहीं ना कहीं जब रिजल्ट सामने आया, दुनिया ने भाई तारीफ करी पैट कमिंस की, बड़ा मास्टर स्ट्रोक। लेकिन केवल पैट कमिंस उसके जिम्मेदार नहीं थे, ऑस्ट्रेलिया का पूरा थिंक टैंक उसका जिम्मेदार था। पूरी यूनिट ने कलेक्टिवली फैसला लिया था कि इस सरफेस पे हम चेस करेंगे। और इस जीत की भी मैं आपको बता देता हूं, इस जीत में जो उन ये मेथड उनको कहां से पता चला, वो था इस टूर्नामेंट में उनकी पिछली हार जो कि टूर्नामेंट के दूसरे मैच में आई थी। हम सबको याद है लखनऊ में साउथ अफ्रीका ने ऑस्ट्रेलिया को हराया था और वहां पर उन्होंने बात करी कि वो रेड सॉइल विकेट था, वो अंडर द लाइट्स विकेट वैसा ही प्ले करा जैसे आपको दोपहर में बैटर्स के लिए अच्छा था, लेकिन जैसे जैसे गेम प्रोग्रेस करा वहां पर विकेट डिटेरेट हो गया। लेकिन रेड सॉइल और ब्लैक सॉइल का असली फर्क समझाया george bailey ने। उन्होंने स्टेटमेंट वहां पर दी, Australia totally deceived me personally, I had a chat with George Bailey during the mid innings. उनकी बातचीत हुई जब इंडिया ने 240 रन बोर्ड पर लगा दिए और सबको लगा यार ये तो बड़ा फंसा हुआ विकेट है, ऑस्ट्रेलिया को बहुत डिफिकल्टी होगी चेस करने में। लेकिन george bailey ने क्या कहा वो मैं आपको बताता हूं। I asked him why why didn't you guys bat first like you always do, कि भाई आपने टॉस जीतकर बल्लेबाजी पहले क्यों नहीं करी जो आप हमेशा अमूमन करते हो बिग प्रेशर मैचेस में। उन्होंने कहा he answers he answers me back, we have played IPL and bilateral series here a lot, कि हमने भाई इंडिया में आकर आईपीएल बहुत खेला है और george bailey तो आईपीएल में भी बहुत ज्यादा पंजाब के साथ एसोसिएटेड थे, कैप्टनसी भी करी और बायलेटरल क्रिकेट तो बहुत खेली ऑस्ट्रेलिया ने, बाकी टीमों के कंपैरिजन में ऑस्ट्रेलिया ने बहुत क्रिकेट खेली है, तो उसका एक्सपीरियंस उन्होंने वहां पर साझा किया, शेयर किया। Red soil disintegrates but not black soil and it gets better under the lights. Can you imagine? ये होती है भाई प्लानिंग और ये कॉल्स होती हैं, इतनी रिसर्च जब आप अपनी स्किल्स के साथ इस तरीके की प्लानिंग को जोड़ दो, मर्ज कर दो, तो आपको भाई चैंपियन साइड, चैंपियंस मेंटालिटी वहां पर देखने को मिलती है कि आपने अपनी जीत बेहतरीन तरीके से प्लान करी। इंडिया को उनके गढ़ में हराना यह केवल स्किल्स का मामला नहीं हो सकता, आपको मेंटली भी उनको हराना होगा। And that's where the master stroke happened. Red soil भाई डिसइंटीग्रेट होती है और यह चीज इन्होंने समझी जब ये लखनऊ में अफ्रीका से लीग वाला मैच हारे थे, लखनऊ से, लखनऊ में इकाना में, और उसके बाद उन्होंने रियलाइज करा कि हमने जब विकेट को मतलब आप कह सकते हैं जांचा, आप कह सकते हैं भाई देखी सारी चीजें किस तरीके से विकेट प्ले कर सकता है, वो ब्लैक सॉइल विकेट था और हम सब जानते थे कि भाई जो रेड सॉइल होती है वो डिसइंटीग्रेट हो जाती है। डिसइंटीग्रेट मतलब विकेट वो बिखर जाना, विकेट बिखर जाता है ना, वो क्रैक्स उत्पन्न वहां पर डेवलप हो जाते हैं। तो वैसा नहीं था, जो आपकी ब्लैक सॉइल होती है वो पहले तो स्लो प्ले करती है, लेकिन जैसे जैसे गेम प्रोग्रेस करता है, लाइट रोलर चलता है, वो भाई आप कह सकते हैं it gets better under the lights, no impact on dew on red soil, but black soil has good turn in afternoon and then it will be a concrete in night.
कह रहे भाई दोपहर में तो आपको वो टर्न मिलेगा, स्लोनेस दिखेगी, लेकिन जैसे जैसे गेम प्रोग्रेस करता है रात में वो कंक्रीट जैसी सपाटा हो जाती है, सेटल हो जाती है, ड्यू सेटल इन हो गया, वो भर जाती है विकेट। और कहीं ना कहीं यही मास्टर स्ट्रोक हो गया। This is our experience, ये उन्होंने वहां पर बताया। और इवन ashwin जो क्रिकेट को इतनी जबरदस्त तरीके से एनालाइज करते हैं, वो भी भाई बैम्बूजल्ड रह गए, मतलब कंप्लीटली माइंड ब्लोइंग उनके लिए था मोमेंट जब georg bailey ने ये सारी चीजें उनको एक्सप्लेन करी। और ये I think किसी भी क्रिकेट फैन को बताने के लिए काफी है कि यार ऑस्ट्रेलिया क्यों इतनी सक्सेसफुल टीम है। नॉट ओनली स्किल्स, मेंटली अपने गेम को बहुत जबरदस्त तरीके से रीड करते हैं, अप्लाई करते हैं और रिजल्ट्स लाते हैं। होम फेवरेट्स इंडिया को उन्होंने फाइनल में जो मात दी वो महज स्किल्स का मसला नहीं था, दे प्रिपेयर्ड इट मेंटली, और इस तरीके की चीज वहां पर हुई और तभी ऑस्ट्रेलिया छठी बार वर्ल्ड चैंपियन वहां पर बना। बहुत जबरदस्त स्टोरी है भाई। और कहीं ना कहीं हम जो बार बार बात करते हैं यार ऑस्ट्रेलिया एक्स फैक्टर क्या है, ऑस्ट्रेलिया ही इतनी सक्सेसफुल क्यों है? स्किल सेट तो बाकी टीमों के पास भी है, प्लेयर्स तो बाकी टीमों के पास भी है, इंडिविजुअल्स तो बाकी टीमों के पास भी है, लेकिन वो थिंक टैंक कहां से लाओगे भाई जो इस तरीके की रिसर्च करता है, जो आपने फाइनल में ऑस्ट्रेलिया की तरफ से देखी। पैट कमिंस ने टॉस जीतकर जब चेस करा, दुनिया की आंखें फटी की फटी रह गई, लेकिन जब रिजल्ट आया ऑस्ट्रेलिया के फेवर में, दुनिया ने पैट कमिंस को अपलॉड किया और अप्रिशिएट करा कि भाई हाँ, Australia deserve to win this world cup. फिलहाल इस वीडियो में इतना ही। अगर आपको ये वीडियो पसंद आई हो तो प्लीज चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलिएगा। मैं लेता हूं इजाजत। जय हिंद, जय भारत।